जो व्यक्ति इन साधनों को इस्तिमाल करना सीख लेता है, अपनी इच्छा से, कुशल्ता से, वो स्वभाविक रूप से एक असरदार मनुश्य बन जाएगा. इनसान एक संभावना है. आप इसे एक उंची संभावना बना सकते हैं. अगर ऐसा होना है, तो हमें साधनों पर थोड़ी धार देनी की ज़रूरत है. साधना पद का मतलब है, साधन यानी उपकरण. पद यानी वो समय, जब हम साधन तयार करते हैं, हमारे पास कौन से ओजार हैं? अगर आपका स्कुरू ढीला है, तो शायद आप एक पेचकस या पाना लेकर चलें. वरना एक इनसान के रूप में आपके पास जो औजार हैं, वे सिर्फ आपका शरीर, मन और आपकी उर्जाएं हैं. आपके पास यही साधन हैं. जो व्यक्ति इन साधनों का इस्तिमाल करना सीख लेता है, अपनी इच्छा से, कुशलता से, वो स्वभाविक रूप से एक असरदार मनुश्य बन जाएगा. जो व्यक्ति शरीर या मन या उर्जाओं का सचेतन और अच्छा उप्योग करना नहीं सीखते, वे हमेशा सोचेंगे, दुनिया में नाइनसाफी हैं. ओ, दूसरे भाग्यशाली हैं, मैं उससे ज्यादा बुद्धिमान हूँ, पर सभी उसका साथ देते हैं, हम हमेशा यही कहानिया सुनते हैं, आप अपने जीवन में असफल होकर, कई कारण और फिलोसफी बता सकते हैं, या आप एक सफल मनुष्य हो सकते हैं, बस यही दो तरीके हैं, हम, बस यही विकल्प है, जिन्हें अपने आप में या दुनिया में सफलता नहीं मिलती, उन्हें हमेशा शिकायत होती है, मैं ऐसा इसलिए हो गया हूँ, क्यूंकि मेरे पिता का बरताव मेरे साथ अच्छा नहीं था, जब आप ऐसे हैं, तो वे आपके साथ अच्छा बरताव कैसे करेंगे, हम? मैं आपके साथ कठोर होने की कोशिश नहीं कर रहा, पर अगर आप बच्पन में ही शैतान और खराब हैं, तो आपके पिता दोगने कठोर और खराब होंगे, मैं उनकी उम्र के हिसाब से कह रहा हूँ, हलो? उन्होंने आपसे ज्यादा जीवन देखा है, है ना? हलो? शायद जीवन ने उनको आपसे कहीं ज्यादा परिशान किया हो, और उन्हें आपको भी जहिलना पड़ा? ये एक चीज, अगर आप साधना करना चाहते हैं, अगर आप अपने जीवन में इन तीन बुन्यादी उपकरनों, शरीर, मन और उर्जा का उप्योग करना चाहते हैं, तो सबसे पहली चीज, हम आपके भीतरे से उतार रहे हैं, इनर एंजिनेरिंग के पहले दिन से ही, कि मेरे भीतर, बाहर, जो कुछ भी होता हो, अच्छा होता हो, बुरा होता हो, सुन्दर चीजें होती हों, घिनौनी चीजें होती हों, जिम्मेदारी मेरी हैं, ठीक है? हलो? क्या आपने अपने भीतर यह समझ लिया है? हम? अगर सफलता मिलती है तो वजह मैं हूँ, अगर नहीं मिलती तो भी वजह मैं हूँ, क्या आपने यह समझ लिया है? सद्गुरू हमें लगा कि यह काम आप हमारे लिए करेंगे. व्यक्ति को अपने जीवन में इसे जल्दी ही ठीक कर लेना चाहिए कि आप खुद अपने जीवन में कभी समस्या ना बने आपका शरीर, आपका मन, आपकी उड़ जाएं कभी समस्या ना बने बाहर को समस्या होंगी पर हम उन्हें संभाल सकते हैं अगर ये कोई समस्या ना हो आपके जीवन की हर चुनौती में जब ये ही एक समस्या होगा तो आप सिर्फ चुनौतियों से दूर भागेंगे अगर आप चुनौतियों से भागेंगे तो जीवन की सभी संभावनाओं से चूप जाएंगे आप बस तायर सदम बनकर रह जाएंगे क्या वो आपको तायर सदम दे रहे हैं? उम्मीद करता हूँ नहीं दे रहे सब को पता है कि ये आलस पैदा करता है तमिलाडू में प्राइमरी स्कूल, हाई स्कूल से टीचर्स हमेशा देखते हैं कि अगर कोई सुस्थ है तो वे कहते हैं जिसका मतलब है क्या तुम दही चावल खाकर आए हो तो वे जानते हैं कि ये सुस्थी पैदा करता है पर सिर्फ विद्यार्थी ही खाकर नहीं आते शिक्षक भी खाकर आते हैं तो सुस्थी एक शांदार चीज है ये कई समस्याओं से बचाती है क्यूंकि आपको ये भी पता नहीं होता कि कोई समस्या भी है ये देखने के लिए थोड़ी बुद्धी चाहिए कि क्या गलत है सब कुछ ठीक है समस्याओं से मुक्त रहने के दो तरीके है किसी ने कहा है मुझे याद नहीं किसने पर ये कहा है फरिष्टे समस्याओं से अच्छूते होते हैं उनकी प्रतिभा के कारण और जानवर समस्याओं से अच्छूते होते हैं प्रतिभा की कमी की वज़े से पर इंसान बीच में जूलता रहता है और संघर्ष करता है क्यूंकि वो अभी भी एक संभावना है अभी एक वास्तविक्ता नहीं बना इंसान एक संभावना है आप इसे एक उची संभावना बना सकते है या आप इसे निचली संभावना तक धक्का दे सकते है ये इस पर निर्भर करता है कि आप कितने अच्छे से अपने शरीर, मन और उरजाओं का प्रयोग कर सकते है क्या आप उनका प्रयोग करेंगे या क्या वे आपका उप्योग करेंगी? ये एक सवाल है. जब मैं कहता हूँ कि वे आपका उप्योग करेंगी, तो बिना किसी पूर्व धारणा के, बिना लोगों को नीचा समझे, बस ध्यान से देखिए. लोगों के जीवन में, क्या प्रतिबद्ध है? धर्ती के ज्यादा तर लोगों की जिन्दगियां, उनके शरीर, उनकी मानसिक जरूरतों, भावनात्मक जरूरतों को पूरा करने की और प्रतिबद्ध है. बस यही है. हलो? उनके पूरे जीवन का आयोजन बस इसी के लिए है. आप इसे बिजनस कह सकते हैं, करियर कह सकते हैं, परिवार कह सकते हैं, घर कह सकते हैं, पर सिर्फ जरूरतें पूरा करने के लिए, शारीरिक और मानसिक जरूरतें, पूरे जीवन का बंदोबस्त किया जाता है, है ना? कृपया, आप मुझे बताईए. मैं आपकी राए से चलूँगा आपको मुझ पर विश्वास नहीं हो रहा ये सही है ये शरीर विज्ञान और ये मनो विज्ञान यहां आपकी सेवा के लिए है या आप उनकी सेवा के लिए वे हमारी सेवा के लिए है पर ज्यादा तर मनोश्य उनकी सेवा कर रहे हैं पूरी जिन्दगी नाश्ता खाते समय वे दोपहर के भोजन की योजना बना रहे होते हैं दोपहर का भोजन करते समय वे रात के खाने की योजना बनाते हैं तो बस खाने, मकान, सुरक्षा, एक दूसरे के प्रतिभावनाओं की बाते होते हैं वागई पूरा जीवन बस शारीरिक और मानसेक जरूरतों के इर्द-गिर्द घूमता है इसे ही सामान्य जीवन कहा जाता है तो मेरा इरादा है कि आप असामान्य हो जाएं कि आप अपने शरीर और मन का उप्योग करके इस जीवन का विकास करें जीवन को गुलाम ना बनाएं अगर ऐसा होना है तो हमें साधनों पर फुड़ी धार देनी की जरूरत है नहीं तो सुभे पांच बजे शरीर कहता है बक्वास चुप चाप सो जाओ मैंने सोचा जो लोग मरना चाहते हैं वे ऐसे होते हैं पर जो लोग जीना चाहते हैं वो ऐसा क्यों करेंगे हलो जो लोग मरना चाहते हैं वे अपनी आँखें बंद करेंगे जो लोग जीना चाहते हैं, उन्हें सूरज की पहली किरने देखने के लिए उठ जाना चाहिए इससे पहले की किरने धर्ती तक पहुंचे आपको सबसे पहले सूरज की किरनों को देखना चाहिए ना की कीडे मकोडों को, ना की पक्षियों को, ना की घास की पत्तियों को, आपको सूरज की किरणों को देखना चाहिए. रोज अगले दो सप्ताह के लिए, सूरज की पहली किरणे अपने शरीर पर पढ़ने दीजिए, और देखिए क्या होता है. आप एक बिलकुल अलग जीवन जीएंगे